Hello everyone, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम Business Mathematics and Statistics जो हमने सब्जेक्ट स्टार्ट किया था उसका जो चैप्टर चल रहा था हमारा मेजर ऑफ Skewness, उसका एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे जो कि क्वेश्चन नंबर थ्री है। ये वो क्वेश्चन है जो आपको ऑलरेडी आए हुए एग्जाम में, इससे आपको ये पता लग जाएगा किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं और आपको किसमें ज़्यादा प्रैक्टिस करके जाना है। पहले दो क्वेश्चन हमने कर लिए हैं, अलग-अलग वीडियो बनी है उनकी। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, सेव कर लीजिए उसको। और वहाँ से क्या है, जितने भी हमने क्वेश्चंस किए हैं या जितने भी हमने ये कह सकते हैं चैप्टर्स किए हैं, उन सबका आपको उसमें से पता लग जाएगा। और इस चैप्टर का सबसे पहले हम थ्योरेटिकल क्वेश्चन कर चुके हैं कि जितनी भी थ्योरी आई थी वो हमने सारी की हुई है, नहीं देखी तो देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं हम अपने आज का क्वेश्चन। यहाँ पे भी आपसे क्या है, Karl Pearson's coefficient of Skewness पूछा है, तो सेम फर्स्ट क्वेश्चन भी आपसे यही पूछा था, सेकंड भी यही पूछा था, थर्ड भी यही पूछ रहे हैं, पर यहाँ पे थोड़ा बहुत तो डिफरेंस होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, सीरीज, सीरीज में चेंजेस हो रखे हैं बस, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसे दे रखे है और फ्रीक्वेंसी दे रखी है, तो यहाँ लिख रहे हैं, यहाँ ये लिखना बहुत जरूरी है, कह रहे हैं since the given series is bimodal, so आपको फॉर्मूला क्या है, कैलकुलेट जो करना है कॉफिशिएंट ऑफ Skewness का, वो ये वाला लगाना है, ठीक है। तो क्या है, mean minus median divide by standard deviation, और यहाँ क्या है थ्री। तो वही है, एक्स है दे रखा है, एफ दे रखा है। अब एक्स है तो ये ऐसे रेंज में है तो इनकी मिड वैल्यू निकाल लोगे, तो मिड वैल्यू निकाल ली। अब आपको डी निकालना है, डी क्या करते हैं, इसमें से कुछ अज्यूम करो और फिर इसको डी से माइनस कर दो, ये वैल्यू निकल गई। फिर डी डैश निकालना है तो इसको डिवाइड कर देते हैं इनके बीच के डिफरेंस से, हंड्रेड से कर दो डिवाइड, डी डैश निकल गया। अब डी डैश तो चाहिए पर डी डैश का स्क्वायर भी चाहिए, तो डी डैश का स्क्वायर। अब क्या यहाँ पे डी डैश का स्क्वायर चाहिए? नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है हमारा फॉर्मूला, अब क्या है, मीडियन निकालना है आपको, ठीक है। तो देखते हैं, तो यहाँ पे आपने अभी क्या निकाला, डी डैश निकाला। तो डी डैश का आपको स्क्वायर भी एक कॉलम बना लेना डी डैश के स्क्वायर को निकालने का, ठीक है, क्योंकि स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए तो हमें चाहिए ही होता है ना, तो स्टैंडर्ड डेविएशन से तो डिवाइड करना ही है, तो स्टैंडर्ड डेविएशन निकालने के लिए डी डैश का स्क्वायर भी चाहिए, तो डी डैश का स्क्वायर भी निकालो। यहाँ पे इन्होंने नहीं बनाया बट आपको एक कॉलम बनाना पड़ेगा डी डैश के स्क्वायर के लिए। अब एक बार एफ को डी डैश से मल्टीप्लाई करके लिख दो और एक बार एफ को डी डैश के स्क्वायर से मल्टीप्लाई करके लिख दो, जो कि इन्होंने यहाँ डायरेक्ट लिखा हुआ है, ठीक है। अच्छा, अब सी एफ भी निकालना पड़ेगा क्योंकि मीडियन है यहाँ पे, है ना। तो सी एफ कैसे निकाला, वही फाइव लिखा, फिर फाइव में टेन प्लस किए, जो आंसर आया उसमें फिर नेक्स्ट प्लस किया, फिर नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट, ठीक है। तो अब मीन तो निकालना है आपको और स्टैंडर्ड डेविएशन तो निकालना है आपको, तो निकालो इनको। मीन का फॉर्मूला अभी तक दो क्वेश्चन किए आपको आ गया होगा, A plus summation of F D dash divide by N into I. I क्या होता है, इनके बीच का डिफरेंस होता है। एफ डी डैश आपका ये रहा, ठीक है, एन कितना है, थर्टी है, और ए आपने जो अज्यूम किया था क्या, थ्री फिफ्टी। वैल्यूज पुट करो, आंसर ये आ जाएगा मीन का, ठीक है। अब हम निकालते हैं दूसरी चीज। सो यहाँ पे अब मीडियन निकाल रहे हैं, तो मीडियन सबसे पहले क्या है, एन अपॉन टू, ठीक है। तो एन कितना था, थर्टी था ना, तो थर्टी को टू से डिवाइड किया, फिफ्टियथ टर्म। तो फिफ्टियथ टर्म क्या है, कहाँ पे लाई कर रही है, टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड के बीच में। कैसे निकालते हैं इसको, तो फिफ्टींथ था तो हम यहाँ देखेंगे फिफ्टीन ये रहा, है ना, तो ये दो सौ से तीन सौ के बीच में है, ओके। सो दो सौ से तीन सौ।
फिर अब निकालो, ये फॉर्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। एल से लोअर टर्म होती है एन बाई टू, ये अभी निकाला आपने, ठीक है, फिफ्टीन। फिर सी एफ, सी एफ क्या होता है, उसी के ऊपर वाला, जो आपका फिफ्टींथ टर्म था उसके ऊपर वाला, ठीक है, सी एफ और नीचे एफ इंटू आई, क्योंकि अगर आपने ये अभी मीन मीडियन मोड वाला चैप्टर कर लिया होगा जो इससे पहले था, तो आपको ये तो पता होगा मीडियन का फॉर्मूला, है ना। वैल्यूज करी और आंसर आ गया, वैल्यूज को पुट करो आंसर आओ। फिर अब हमें स्टैंडर्ड डेविएशन चाहिए। स्टैंडर्ड डेविएशन तो अभी हमने इतने क्वेश्चन कर लिए कि आपको स्टैंडर्ड डेविएशन का फॉर्मूला तो लर्न हो ही जाना चाहिए। तो वो जो वैल्यूज निकाली थी वो इसी के लिए निकाली थी, एन आपको पता है, इंटू सी है, सी बाहर होता है रूट से, तो ये आप सॉल्व करोगे आपको ये आंसर आ जाएगा। सो, आपका मीन आ गया, मीडियन आ गया, स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया। फॉर्मूला आपको पता है, मीन में से मीडियन को माइनस करना है और जो आंसर आएगा उसको थ्री से मल्टीप्लाई करना है और फिर डिवाइड कर देना है स्टैंडर्ड डेविएशन से। सो, ये रहा आपका आंसर, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन जिसमें हमसे क्या है पूछा गया था। आपको सीरीज को पहचानना होता है और देखना होता है कि कौन सा फॉर्मूला लग रहा है, वैल्यूज आपको पता होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपसे मीडियन, मीड और मोड या फिर स्टैंडर्ड डेविएशन, ये चार ही चीजें अगर आपको आती है निकालनी फॉर्मूले के थ्रू, ठीक है, तो आपका क्या है क्वेश्चंस इजीली हो जाते होंगे। तो होप आपको क्वेश्चन का आंसर समझ आया हो। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और विजिट भी कर लेना, बिकॉज अलग अलग सब्जेक्ट के भी क्या है वहाँ पे हमने Previous Year Questions किए हुए हैं। Thank you for watching this video.